यह दुनिया जितनी रहस्यमयी है उतनी ही भयानक भी है। अब कुछ लोगों को मेरे इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा होगा, पर ऐसे भी कुछ लोग होंगे जो इस बात पर विश्वास करते होंगे। जो लोग नहीं करते हैं उन्हें मैं हंड्रेड परसेंट की गारंटी देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद उन्हें विश्वास करनी ही पड़ेगी, क्योंकि ये वीडियो रियल स्टोरी पे बेस्ड है। दोस्तों, आपको वह सच्ची कहानी शायद नहीं पता जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आपने आज से पहले जो भी भूतिया गुड़ियों की कहानी सुनी होगी वे सभी असली नहीं होंगे, लेकिन जिस गुड़िया के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं वो गुड़िया आज भी हमारे इस धरती पर मौजूद है। अब आपको समझ आ ही गया होगा कि मैं किस गुड़िया के बारे में बात कर रहा हूं। जी हाँ, मैं वही श्रापित गुड़िया annabelle doll के बारे में बात कर रहा हूँ जिसे हम सबसे पहले एक मूवी के थ्रू जाने थे। तो कहानी की शुरुआत होती है अमेरिकन लेखक जॉन ग्रुवेल से, जिन्होंने अपनी एक रचना में इसका जिक्र किया था। लेकिन सच यह है कि डॉल बेहद रहस्यमयी रूप से इनकी ज़िंदगी में आई थी। इसके बारे में जानकर आपको काफ़ी ताजुब होगी। दरअसल बात उस वक्त की है जब लेखक बच्चों के लिए एक किताब की श्रृंखला की रचना करने वाले थे। उन्होंने रेजर उन सीरीज नाम का एक किताब के साथ annabelle doll को भी मार्केट में लॉन्च किया। उनकी ये किताब बेहद रोचक साबित हुई। डॉल के पीछे छुपी अनोखी कहानी ने लोगों को इस तरह जानने के लिए पागल कर दिया कि वो अब उसे बर्दाश्त न कर सके। तो बात उस समय की है जब जॉन ग्रुएल को अपनी घर के बैकयार्ड में यह डॉल मिली थी। उनकी बेटी जिसका नाम मोरलिसा था, वो जन्म से ही इस डॉल के साथ खूब खेला करती थी। वो दिन भर इसे खेला करती थी। लेखक ने जब इसे खेलते हुए देखा तो उन्हें रेचरी उन स्टोरीज लिखने का शौक हुआ। लेकिन दुखद बात यह है कि तेरह साल की उम्र में ही मोरलिसा की मौत हो जाती है। उसकी मौत का कारण आज भी रहस्य बनकर ही कायम है और इसे किसी ने अभी तक सॉल्व नहीं कर पाया है। पर हैरानी की बात उस समय हुई जब मोरलिसा की मौत के बाद annabelle doll, जिसे वह दिन भर खेला करती थी, वो अचानक घर से कहीं गायब हो जाता है। जिस रहस्यमयी ढंग से वो इस घर में आया था, उसी रहस्यमयी रूप से वो गायब भी हो गई। किसी को नहीं पता चला कि वो डॉल आखिरकार कहाँ गई। फिर एक दिन वो डॉल एक एंटीक शॉप में मिली। ये बात साल 1970 की है जब एक नर्सिंग स्टूडेंट जिसका नाम डोना था, उसकी माँ ने उसे इसे बर्थडे गिफ्ट पर दिया था। वो उस डॉल के साथ खूब खेला करती थी, वो भी उस डॉल की खूब शौकीन थी। लेकिन एक दिन उसने इस ये नोटिस किया कि वो डॉल अपनी पोजीशन चेंज कर लेती है, यानी कि डोना उसे जहाँ रखती थी वो वहाँ नहीं रहकर बल्कि घर के दूसरे कोने में रहती थी। तो फिर डोना ने ये सोचा कि शायद वो ही उसे वहाँ रख देती होगी, पर इसे एक सप्ताह दो सप्ताह देखते ही डोना बहुत ज़्यादा घबरा गई और अब वो उसे बर्दाश्त नहीं हो सका। वो इतना घबरा गई कि उसके दोस्त पैरानॉर्मल एक्टिविटी रिपोर्टर को बुलाए और सारी बात बात बताए। पैरानॉर्मल एक्टिविटी रिपोर्टर उस डॉल को देखता है और फिर समझ जाता है कि ये डॉल नहीं, इस डॉल के अंदर छुपी आत्मा है।
उसके बाद वो डोना को बताता है। डोना ये बात जानकर और भी ज़्यादा हैरान हो जाती है। उसके बाद पैरानॉर्मल एक्टिविटी रिपोर्टर उस डॉल के साथ कुछ सवाल जवाब करता है, जैसे कि वो पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम कहाँ से आई हो। उसके बाद डॉल का जवाब सुनकर आप हैरान हो जाओगे। उस डॉल का जवाब था कि मेरा नाम मोरलिसा है, मेरा उम्र तेरह साल था जब मुझे मारा गया था, मैं खुद से नहीं मरी, मुझे मारा गया था। और ये बात बताकर वो फिर से गायब हो जाती है। शायद आपको याद होगा कि वही लेखक की बेटी मोरलिसा थी जो रहस्यमयी रूप से मर गई थी। और फिर क्या था, पैरानॉर्मल एक्टिविटी रिपोर्टर उसे अपने मंत्र से उसे उपस्थित करते हैं और उसे इस तरह कांच के बक्से में बांध देते हैं जिससे वो चाह कर भी कभी नहीं निकल पाएगी। और उसके बाद उसे एक म्यूजियम में ले जाकर बंद कर देते हैं जहां कि वो आज भी उपस्थित है। तो क्या आपको अभी भी भरोसा हुआ? अगर हुआ तो प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर करें। बाय।